खेतों में पौधों की बांचित संख्या, उचित विकास वा अधिक उत्पाधक्ता के लिए खरीफ दलहनी फसलों की बुआई पंक्तियों में करने की संस्तुति की जाती है। इस विधी में बीज की मात्रक कम लगती है और साथ ही फसलों में अनतह सस्क्रियाओं को करना भी आसान होता है। पंक्तियों में बुआई विधी में फसलों की बुआई समनांतर पंक्तियों में निश्चित दूरी पर की जाती है। इस विधी द्वारा बुआई करने पर पौधों को विकास के लिए पर्याप्त स्थान मिलता है, जिससे पौधों में प्रकास सैंशलेशन की दर में वृद्धी होती है। तधा वायू प्रवाह अच्छा होने की वजह से नमी के कारण होने वाले कई रोगों के प्रकोप में कमी आती है। इन सभी परिस्थितियों का फसल उत्पाधक्ता पर अनुकूल प्रभाव पड़ता है। पंतियों में बुआई के लिए ट्रेक्टर द्वारा संचालित सीड्रिल अथवा हल बैल के पीछे कूडों का प्रयोग किया जाता है। वर्तमान में इस विधी द्वारा बुआई के लिए कई तरह के बीज प्लांटर उपलब्ध है। खरीफ दलहनी फसलों में अधिक वर्षा होने की स्थिती में जल भराव के कारण पौधों की वानचित संख्या प्रबंधन एक बड़ी चुनौती है। ये समस्या खास तोर पर जल भराव के प्रती अतिसमवेदन शील फसलों जैसे अरहर वा मूग की फसलों को अधिक नुकसान पहँचाती है। इसलिए अधिक वर्षा वाले वजल भराव वाले क्षित्रों में खरीफ दलहनी फसलों की बौई रेश्ड बेड अत्वा मेडों पर करने की संस्तुति की जाती है। रेज्ड बेड या मेडों पर बुवाई में खेतों में उठी हुई क्यारियां तैयार कर उस पर फसलों की एक या दो पंक्तियों में उचित दूरी पर बुवाई की जाती हैं। प्रियामों का निर्धारण फसलों की आवशकता के साथ साथ ट्रैक्टर के टायरों की दूरी, व्रदा के प्रकार, लवनता तथा सिचाई के जल की गुणवत्ता पर निर्भर करता है।